दमस्कार दोस्तों, कैसे हो आज हम आप हμαपिया कर आया है इंडियन एरफोस में निकलूए भरते के बारए में इंडियन एरफोस ने हाली में ही भरति चारी कि है और हमें इस पोश्ट को य Espilie आपको अप्लाई करना है तो यह विडियो अन non-technical post के लिए भरती जारी की गई है और education qualification इस post को apply करने लिए आपको intermittent education प्राप्त होना जरू है याने graduate तथा दस्वी बार्वी पास उमेधवार apply कर सकते है और post graduation इंजिनियर्य टेखनोजी इन डिसिपेन वो भी उमेधवार apply कर सकते है selection procedure जो है वो online test और interview panel के द्वारा होने वाली है प्रतिमाह आपको यहाँ पर वेतन अच्छा कासा मिल जाएगा जो कि 56,100 रूपीज से 1,10,700 रूपीज तक हो सकती है पेस के लाच्छी खासी है application fee आपको यहाँ पर भरनी है जो कि 250 रूपीज है for general and obesity candidates all other applicants NACST तथा category candidates के लिए 250 रूपीज अप्लिकेशन fee है एज गाइटर है आप पर जो maximum age limit है 26 साल besides आपको एज रूपीज सेशन भी अप्लिकेबल है अधिक जानकरी के लोगो ऑफिशल website पर हम जाएंगे पर उसके पपले हम PDF में देख लेते हैं क्या जानकरी मिल रही है तो PDF में इसके से कुछ जानकरी बताई गई है पर लाश्ट अप्लाइ करने के लिए क्या है वो देख लेते हैं जो की 15 जूले 2018 है तो आप देख सकते हो आपके पास अभी भी 10 दिन पूरे मिल रहा है आपको अप्लाइ करने के लिए तो आप पर डिपेंड करता है आप कितने जल्द की से पूरी जानकरी बताई गई है PC for male candidate joining PC officer will be continued to serve till the age of supreme annuation as per the branch and rank SSC for male and women's engaging period of flying branch SSC officer 14 years and the date of commission not extensible जानकरी बताई कि type of commission कैसे males के लिए कैसे females के लिए या women's candidates के लिए कैसे है 20-24 साल तक उमेदवार apply कर सकते है और flying branch के लिए general duty के लिए 20-26 साल जाने दो साल एक्स्ट्रा है और notification के बारे में आप पर जानकरी बताई गई है online तरीके से आपको apply करना है आपकी आप पर select होने पर training भी होगी और pay ranks कैसे होने वाले है तो जैसे हमने पहले discuss करा किया है वो insurance कितना होगा sports and adventures के बारे में जानकरी बताई लिंक आपको दी गई है उस पर आप क्लिक करकर यह जो दो लिंक्स दिये के है official notification के और application form की उन्हें access कर सकते हो और apply भी कर सकते हो जिससे आपको apply करने में दिक्कत नहीं होगी तो दोस्तों आशा करते है वीडियो आपके पसंद आई होगी हम मिलेंगे आपके से किसी और व कर दो